कस्मीर मामले पर पाकिस्तान का किसीने साथ द्या हो या नहीं पर भारत की तरप से उसे कुछ तो सकारात मकम मिलाई है भारत में पाकिस्तान के काफी मददगार है पूरवर्ति सरकारे तो पाकिस्तान को सिराखो पर बिठा कर रखती थी जिससे यह एक जिदल्ला बच्चा बन गया था इसके नकरे एफिल टावर से भी उचे थी और लटके जटके तनोवजनी भारी जिने यह भारत की तरफ मठका कर खिरकतर रहता था यूरोपियन यूनियन के नो देशों के सामसद अपने दो दिविश्य दोरे पर कस्मीर को खुसगवार देखकर जब पाकिस्तान पर बरसे तो भारत में मौझूद पाकिस्तान के मददगारों के पेट में दर्दोने पर सवाल जरूर बनता है इनका तरफ है कि इने कस्मीर क्यों नहीं भेजा गया EU के सदेश्य को तो भेजा जा रहा है पर ऐसी बात नहीं है कि इने कस्मीर नहीं भेजा गया हो गुलाम नभी आजाद माकपानेता तिरगामी को भी 16 सितंबर को सुप्रीम कोट ने कस्मीर में जाने की इजाज़त दी थी पर सवाल यह है कि कांग्रेस पार्टी नहीं जो भारत विरो दिरुक अपनाया और जिस तरह कस्मीर को लेका उसके ब्यान आए उससे पाकिस्तानी प्रोपगेंडा को ही मदद मिली है कांग्रेस के मुकाबले EU के सांसद जादा बैतर है क्योंकि कल जब इन्होंने पाकिस्तान को लतार लगाई उससे अंतराश चेस्तर पर भारत का पक्स जादा मजबूत हुआ है कांग्रेसी या ओवेसी जैसे लोग होते तो उनके मुकारविन से ऐसे प्रवचन इस फुटित होने का सवाल नहीं उठता खास बात यह है कि भारत के मुसल्मानों का बड़ा तबका कस्मीर में अनुचे 370 और 35 रिमूव हो जाने से परसन है जबकि कांग्रेस को लगता है इसे भी वोट बैंक के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है इसका मतलब क्या यह है कि कांग्रेस केवल वोट बैंक के लिए राजनीति करती है कुछ लोग कहते हैं कि भारत सरकार कस्मीर मुद्दे का अंतराश्टे करन कर रही है पर हकिकत यह है कि कांग्रेस से कस्मीर को जादर नुकसान हो रहा है पांच अगस्त को संसद के पटल पर अधीर रजन चोदरी द्वारा कस्मीर को यूएन का मसला बता कर क्या संदेश दिया गया इसके बाद रहुल का अधीके ट्विट्स का पाकिस्तान ने यूएन के मंचो पर उसका इस्तेमाल करके साबित कर दिया कि भारत में उसके मददगार कौन-कौन है सितंबर महा में कस्मीर मुद्दे पर सुप्रीम कोट में आठ से जादा याचिकाओ पर सुनवाई हुई यह याचिकाए कांगरेस पार्टी और माकपके द्वारा ही डाली गई थी चोकाने वाली बात यह है कि जनवरी 1990 में एक लाग पचासार इंदू प्लान कर रहे थे तब सत्ता में कांगरेस ही थी उस वक्त इसके चेरे पर चिंता की एक लकीर नहीं थी पर आज इन्हें कस्मीर की बड़ी फिकर हो रही है पर मामला यहां तक नहीं है कांगरेस की सत्ता से बेदखली दसवे साल में परवेश कर चुकी है इनने सत्ता में रहने और जंता पर सासन करने का जो चसका लगा उसमें इन्होंने अपनी अंगरेजी मान चिकता का कभी प्रित्याग नहीं किया मतलब फूट डालो राज करो यही कांगरेसी नेता कभी कस्मीरी इंदों की खबर लेने नहीं गए उन देश वक्त मुसल्मानों की इन्होंने कभी खबर नहीं ली जो देश के लिए कस्मीर में सईध हो गए जिन अलगावाद्यों को यह बारी सुरक्सा और भत्ते देते थे इन्हें उनकी बड़ी फिकर है सवाल पूछे जा रहे हैं वे कहां हैं उनके जहरीले बॉल क्यों सुनाईनी दे रहे हैं यही बॉल कांगरेस में संजीवनी का काम करते हैं अगर कांगरेस को कस्मीरियों की इतनी फिकर होती तो अपने ही देस में सरनार्थी बनकर जीने वाले कस्मीरियों पर भी एक दो ट्वीट्स तो जरूर बनते थे इसी दोरे विवार के कारण कांगरेस से लोगों का मोबंग हो रहा है कांग्रेस की मानसित्ता केवल मोधी सरकार को ऐस अपल साबित करना और उसके फैसलों को गलत दिखा कर राजनीती करना रह गया है देश इनके लिए कितने माईने रखता है ये भी देश ही देख रहा है EU के सांसद बिचोलिया बनकर नहीं आए है बलकि भारत के मित्र के रूप में आए है अगर ऐसा होता तो पाकिस्तान उन्हें पहले ही मुसल्मान विरोधी परचारित नहीं करता ये सांसद कांगरेस की विचारधारा को आगे नहीं बढ़ाते हैं इसलिए वह इनसे खिन है क्योंकि कांगरेस और पाकिस्तान ने कस्मीर को लेकर जो जूट बोले ये EU सांसद दुनिया को उसकी वास्पिक तब बताएंगे इससे पाकिस्तान के साथ साथ कांग्रेस के उस प्रोपेगेंडा की हवा निकलना भी तैह है जिसे ये दोनो नानी धेवते परचारीत करते रहे हैं आसा है दोस्तों वीडियो पसद आया होगा आपसे सिगर बेट होगी तब तक के लिए अरुमती दीजिए जै जवाद जै किसाथ जै हिन वद बातरों